नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। दिल्ली के पांच नगर निगम वार्ड के उपचुनाव के लिए रविवार सुबह से मतदान जारी है। मतदान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच सुबह साढ़े सात बजे शुरू हुआ। हालांकि सुबह तो मतदाताओं की संख्या कम थी, लेकिन दिन चढ़ने के साथ ही काफी संख्या में मतदाता अपने घरों से निकलकर मतदान में हिस्सा ले रहे हैं। मतदान केंद्रों पर लोगों की लाइन देखी जा रही है। लोग वोट डालने के लिए मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं। दिल्ली नगर निगम के उपचुनावों को दो हज़ार बाईस के शुरुआत में तीनों नगर निगमों के दो सौ बहत्तर वार्डों के लिए होने वाले निकाय चुनावों से पहले सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है, जिसमें पूर्वी दिल्ली नगर निगम के त्रिलोकपुरी, कल्याणपुरी और चौहान बांगड़ वार्ड की सीटों पर चुनाव हो रहा है, जबकि उत्तरी दिल्ली नगर निगम की रोहिणी सी और शालीमार बाग नॉर्थ वार्ड की पार्षद की मृत्यु के बाद से सीट खाली है। वहीं चार सीटों के पार्षद अब आप पार्टी सरकार में विधायक हैं। यानी देखा जाए तो ये सभी पांच सीटें Aam admi party के पास थी। इन सीटों पर Congress, Aam admi party और BJP के बीच कड़ा मुकाबला है। तीनों पार्टियों ने कोविड उन्नीस महामारी के बीच हो रहे इस चुनाव में अपनी अपनी जीत का भरोसा जताया है। बता दें कि इन पांच सीटों में से शालीमार बाग नॉर्थ की सीट महिला के लिए आरक्षित है, वहीं त्रिलोकपुरी और कल्याणपुरी की सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। रोहिणी सी और चौहान बांगड़ सामान्य सीटें हैं। इन सभी पांच वार्डों पर दिल्ली में सत्तासीन Aam admi party का कब्जा था। अधिकारियों ने बताया कि उपचुनाव का परिणाम तीन मार्च को घोषित किया जाएगा। मतदान के लिए तीन सौ सत्ताईस केंद्र बनाए गए हैं और इसके लिए छब्बीस उम्मीदवार मैदान में हैं। उन्होंने बताया कि कोविड उन्नीस मरीज सरकारी दिशा निर्देशानुसार मतदान के अंतिम घंटे में वोट डाल सकते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।